चलो दूसरा सवाल पुछती हूँ किसी परकार का एक्षा जताती है और उस एक्षा को पती देव पुरा नहीं कर पाता है तब उसके लिए काफी खतरनाक परिस्थिती पैदा हो जाता है और इस परिस्थिती से कभी-कभी पती बेचरा बाहर भी नहीं निकल पाता है अंत्ता वह पागल भी हो जाता है पत्नी इक्षाधारी नागिन की तरह होती है और वो अपने पती को अपने इक्षा के अनुसर काम करने के लिए मजबूर कर देती है अथ हम कह सकते हैं कि पती को पागल करने का सभी गून जिस औरत में मौजूद हो उसे हम पतनी करें